मध्यप्रदेश में धार जिला आदिवासी जनजाति विकास विभाग में हाल ये है कि आप सिर्फ पैसे दो और मनमाफिक नियम विरुद्ध कार्य करवा लो। हम धार जिले की कुक्षी तहसील के विकासखण्ड निसरपुर एवं मनावर के विकासखण्ड शिक्षा अधिकारी के पद पर प्रभार संभाल रहे चर्चित अमरसिंह वास्केल की चर्चा कर रहे हैं। इन्होंने इस पद पर बैठते ही सर्वप्रथम विकासखंड के अंतर्गत संचालित होने वाली समस्त छात्रावास आश्रम के अधीक्षक अधीक्षिकाओं को हटाने के नाम पर अपनी टीम के सदस्यों के द्वारा खबर भिजवाई और प्रत्येक से नाजायज रुपयों की मांग की। जिन्होंने इनकी मांग पूरी कर दी उन्हें वहीं रखा और जिन्होंने मांगे पूरी नहीं की उन्हें तीन वर्ष का हवाला देकर हटा दिया और जो इस पद पर बैठने का इच्छुक है उससे एक से डेढ़ लाख रुपए लेकर अधीक्षक बना दिया गया। मनावर विकासखंड में मनावर के माननीय विधायक महोदय से हुई चर्चा अनुसार उन्होंने कहा कि सिर्फ उन्हें हटाया गया है जिनकी शिकायतें हुई हैं एवं जिनकी कार्यप्रणाली सही नहीं थी। विधायक महोदय की नज़र में कार्यप्रणाली का मापदंड क्या है हम कह नहीं सकते, लेकिन हम जनता के अधिकारियों को यह जरूर दिखा सकते हैं कि मनावर विधायक के प्रतिनिधि देवेंद्र सिंह मंडलोई द्वारा शासकीय बालक छात्रावास बोरलाई के भ्रमण का फोटो जैसे कि फेसबुक पर अपलोड है। शासकीय बालक छात्रावास बोरलाई के अधीक्षक लाल सिंह मेंढा है। ये यहाँ पर लगभग आठ वर्षों से अधिक समय से छात्रावास के अधीक्षक के पद पर पदस्थ है। क्या क्षेत्रीय विधायक के प्रतिनिधि द्वारा किए गए निरीक्षण में आश्रम में पाई गई अनियमितता नहीं दिखाई दी और दिखाई दी तो उन्होंने माननीय विधायक को क्यों नहीं अवगत कराया? आखिरकार क्यों विधायक द्वारा इस आश्रम के अधीक्षक के विरुद्ध कार्यवाही नहीं की गई? यह विषय प्रशंसनीय है। मनावर विकास खंड में ज्योति बाला अजवेल, राकेश पाटीदार, अमित शर्मा आदि ऐसे अधीक्षकों के कई नाम हैं, जिनसे विकासखंड शिक्षा अधिकारी के विशेष दूत दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी जाम सिंह मंडलोई के द्वारा नब्बे हजार से डेढ़ लाख रुपयों तक की मांग की गई थी और पैसे न मिलने की दशा में स्थानांतरण करने की धमकी दी गई। तब रुपए न मिलने की दशा में इन सभी का स्थानांतरण कर दिया गया, परंतु समय रहते शर्मा हाईकोर्ट से स्थगन ले आए और इनकी चक्रव्यूह में आने से बच गए। इसी कड़ी में विकास खंड के अंतर्गत सखाराम राणे, जिन पर विभाग द्वारा नब्बे हजार रुपयों की रिकवरी निकली है, उसके बावजूद भी सखाराम राणे शुरू से आज तक छात्रावास अधीक्षक के पद पर कार्यरत हैं। इनका स्थानांतरण कर दिया गया था, लेकिन विकासखंड शिक्षा अधिकारी अमर सिंह वास्केल ने जिले के विभाग प्रमुख सहायक आयुक्त के आदेश को रद्द की टोकरी में डाल दिया है और अपने बनाए कानून लागू कर दिया। किस तरह एक विकासखंड शिक्षा अधिकारी द्वारा सीखे गए दांव पेच जो कि स्वयं के गुरु ब्रजेश चंद्र पांडे से ही सीखे हैं।
तदनुसार आदिवासी जनजाति विकास विभाग के उपायुक्त गणेश भाबड़ द्वारा धर्मपुरी जिला धार के विकासखंड शिक्षा अधिकारी को लेकर एक आदेश जारी किया गया था, जिसका भी धार जिले के आदिवासी जनजाति विकास विभाग द्वारा पालन नहीं किया गया। ठीक वैसे ही जैसे धार जिले के सहायक आयुक्त ने संभागीय आयुक्त राजस्व के आदेश पत्र, जिसमें स्पष्ट आदेश है कि सीनियर कर्मचारी होते हुए भी जूनियर कर्मचारियों को महत्वपूर्ण पदों पर बैठा दिया गया है, इसको हवा में उड़ा दिया गया। इसी कड़ी में अमर सिंह वास्केल ने अपने कार्यालय में कई काले कार्य नियम विरुद्ध किए हैं और अमर सिंह वास्केल 31 जुलाई को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। इनकी जगह कोई नया विकासखंड शिक्षा अधिकारी बनेगा और कोई पुरानी फाइल जिसमें नियम विरुद्ध आदेश है ना खोले, इसके लिए इन्होंने वर्तमान में गणपुर हायर सेकेंडरी स्कूल के प्रभारी प्राचार्य हीरालाल निंगवाल को तैयार कर धार में बैठे अपने विभागीय आका सहायक सहायुक्त। इसी कड़ी में अमर सिंह वास्केल ने अपने कार्यकाल में कई काले कार्य नियम विरुद्ध किए हैं और अमर सिंह वास्केल 31 जुलाई को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। इनकी जगह कोई नया विकासखंड शिक्षा अधिकारी बनेगा और कोई पुरानी फाइल जिसमें नियम विरुद्ध आदेश है ना खोले, इसके लिए इन्होंने वर्तमान में गणपुर हायर सेकेंडरी स्कूल के प्रभारी प्राचार्य हीरालाल निंगवाल को तैयार कर धार में बैठे अपने विभागीय आका सहायक आयुक्त ब्रजेश चंद्र पांडे से टिकड़म लगा ली है। पैसा देकर धार के तत्कालीन कलेक्टर श्रीकांत बनोट से इन्होंने विकासखंड शिक्षा अधिकारी बनाने का आदेश करवा लिया है और जाते जाते तत्कालीन कलेक्टर श्रीकांत बनोट ने भी अपनी मित्रता के चलते आदेश कर दिया है। लेकिन बनोट यहाँ पर एक गलती कर गए कि मनावर विकासखंड में ही बनाए गए नए विकासखंड शिक्षा अधिकारी हीरा लाल निंगवाल से सीनियर व अनुभवी टेक। लेकिन बनोट यहाँ पर एक गलती कर गए कि मनावर विकासखंड में ही बनाए गए नए विकासखंड शिक्षा अधिकारी हीरालाल निंगवाल से सीनियर व अनुभवी बहुत से कर्मचारी एवं अधिकारी पदस्थ हैं। फिर धार जिले के सहायक आयुक्त ने उन्हें नजरअंदाज कर जूनियर व कम अनुभवी को मनावर का विकासखंड शिक्षा अधिकारी कैसे बना दिया। हमारे प्रतिनिधि ने धार के सहायक आयुक्त से इस संबंध में चर्चा की तो उन्होंने भाजपा के पूर्व विधायक का हवाला देकर बताया और कहा कि मजबूरी वर्ष हीरालाल निंगवाल को मनावर विकासखंड का शिक्षा अधिकारी बनाना पड़ा। इससे यह साफ जाहिर होता है कि किस तरह नौकरशाही पर खादी का प्रभाव पड़ रहा है। यदि हमारे साथ खादी है तो हम इस प्रदेश में ही नहीं देश में कहीं भी नियम संविधान के विरुद्ध कोई सा भी कार्य करवा सकते हैं। ऐसा नहीं कि क्षेत्र विधायक को यह जानकारी नहीं है, पर वे चुप है और हमारे प्रतिनिधि से कहे हैं कि भाजपा का शासन है।
यदि मनावर विकासखंड में शासकीय नियम अनुसार संविदा के पद पर कार्य करने वाले किसी भी कर्मचारी का स्थानांतरण नहीं किया जा सकता है, फिर माननीय सहायक आयुक्त महोदय के साथ विकासखंड मनावर के शिक्षा अधिकारी अमर सिंह वास्केल यदि तीन वर्ष का समय मानकर अधीक्षकों को हटाया गया है तो क्या स्वयं विकासखंड शिक्षा अधिकारी स्वयं तीन वर्ष से अधिक समय हो जाने पर उन सभी कर्मचारियों का स्थानांतरण करेंगे या कोई नया नियम का बहाना कर या तगड़ी धनराशि देकर बख्श देंगे? मनावर क्षेत्र के माननीय विधायक डॉक्टर हीरा लाल के अलावा सिर्फ आशावादी विचार के साथ माननीय नरेंद्र मोदी जैसे सपने देखा कर वादे ही करते रहेंगे या स्वयं अपने विधायक प्रतिनिधि देवेंद्र सिंह मंडलोई के द्वारा शासकीय बालक छात्रावास बोरलाई का दौरा किया और उसमें पाया गया कि छात्रावास में उपस्थित एक बच्चे की तबीयत ज्यादा खराब हो गई थी। तब छात्रावास के चौकीदार और स्वयं विधायक प्रतिनिधि श्री देवेंद्र सिंह मंडलोई बच्चे को लेकर हॉस्पिटल लेकर गए और छात्रावास अधीक्षक लाल सिंह मढ़ा जो स्वयं तीन दिन से छात्रावास नहीं आए, ऐसा छात्रावास के बच्चों ने विधायक प्रतिनिधि को बताया। ऐसी स्थिति में क्षेत्र विधायक, विकासखंड शिक्षा अधिकारी, सहायक आयुक्त द्वारा कार्यवाही क्यों नहीं की गई? यह बात सही है, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं कि सरकारी नियम कानून सिर्फ गरीब लोगों पर ही लागू होते हैं। क्या जिला मुख्यालय धार के आदिवासी जनजाति विकास विभाग में एक नहीं अनेक बाबू आज ही नहीं बरसों से अंगद के पैर की तरह जमे बैठे हुए हैं। और तो और स्वयं सहायक आयुक्त महोदय इन्हें भी धार में लगभग चार दशमलव पाँच वर्ष हो गए हैं। क्या प्रशासन के नियम इन पर लागू नहीं होते? क्या नए कलेक्टर अपनी नाक के नीचे नए ये पुराने धर्रा धांधली चलने देंगे या फिर कोई सख्त और ठोस कार्यवाही करेंगे?